A very good evening to all of you. आप सभी प्यारे साथियों का स्वागत, अभिनंदन व वंदन। जैसा कि आप सभी प्यारे साथियों को याद है कि हमने प्रीवियस क्लास में 50 तक कंप्लीट किया था और आज हम 51 से बात करेंगे। अब आपकी ये जो क्लास है डेली ठीक 5 बजे मिला करेगी ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। कहते हैं कि करत करत अभ्यास ते जड़मति होत सुजान। My dear, रसरी आवत जात ते शिल्पे परत निशान। चाहे आप जितने भी कमज़ोर क्यों ना हो, लेकिन यदि प्रतिदिन आप प्रैक्टिस करते हैं तो निश्चित तौर पर इम्प्रूवमेंट होता है। तो आइए शुरू करते हैं आज की ये शानदार प्रैक्टिस। सभी लोग थम्स अप करके स्वागत करें, सेशन को लाइक करते चलें। Let's commence. आपको बताना है बेनफुल का SYNONYMS लॉस, एविल, प्रॉफिट या बेनिफिट। चलिए 51 में रिप्लाई करिएगा। My dear, baneful का मतलब होता है घातक, और अब आप समझ गए कि जब घातक है तो यहाँ दिए गए ऑप्शंस में evil is the right option. Next question की ओर चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन जो 52 नंबर है इसको देखेंगे और समझते हुए रिप्लाई करेंगे। Oblivion, certainly, unfortunately, forgetfulness, incorrectly. 52 में रिप्लाई करें। ऑब्लिवियन मीन्स होता है क्या, समझेंगे, बेखबर, जिसे किसी बात का खबर ही ना हो उसे क्या कहेंगे, फॉरगेटफुलनेस, है ना। Correct option is C. Next question पर बात करेंगे 53। Candour, emotion, concern, frankness, occasion, detraction. 53 में रिप्लाई करें my dear. Candor means स्पष्टवादिता, frankness, C is the right option. Next question number 45, sorry 54। Augury, place of refuge, altar, omen, dispute. तेजी से रिप्लाई करिएगा। ऑगरी का SYNONYMS आपको बताना है, सही SYNONYMS बताएंगे। ऑगरी मीन्स होता है संकेत, आगे चल के कुछ अशुभ होने वाला है कुछ बुरा होने वाला है इसका संकेत। जैसे बिल्ली रात में करे म्याऊं म्याऊं म्याऊं, कुत्ता करे भूं भूं, तो लोग कहते हैं कुछ गड़बड़ होने वाला है, है ना। तमाम कहते हैं कुत्ता रो रहा हो तो कुछ बुरा होने वाला है। इस तरीके से हमारी दादी लोग बताती थी बचपन में। तो ऑगरी का मतलब है ओमेन, ओमेन का मतलब भी होता है अशुभ संकेत। करेक्ट ऑप्शन इज सी। देखो ओमेन के पहले गुड लगा दोगे तो शुभ संकेत हो जाएगा, बैड लगा दोगे तो बुरा। प्रायः अगर कुछ नहीं लगा तो इसका मतलब नेगेटिव ही होता है। Diligent, honest, clever, industrious, damaging. चलिए बहुत ही इजी क्वेश्चन, लेकिन आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। डिलीजेंट मीन्स मेहनती, सिनोनिम क्या होगा? Industrious. C is the right answer. Affront, exile, counter, eruption, indignity. 56 में रिप्लाई करेंगे। अफ्रंट का सिनोनिम क्या होगा? तेजी से रिप्लाई करें। 56। Yes, indignity is the right option. D is the right option. Solitude, musical composition, aloneness, true statement, single mindedness. तो 57 में रिप्लाई करेंगे आप। सॉलिट्यूड मीन्स एकाकी, aloneness is the right option. Brittle, dull, weak, vulnerable, mild. Brittle means क्षणभंगुर, जो टूट जाए तो उसे क्या कहोगे? Vulnerable, that can be hurt easily. यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Next, net, actual amount, amount after tax, governance, coverage, mess. 59 में आप रिप्लाई करिए सभी लोग। 59 में बहुत अच्छा क्वेश्चन है और इसका आंसर आपको देना है। नेट का सिनोनिम क्या होगा? इस क्वेश्चन को मैं आपके असाइनमेंट के लिए देता हूं, सभी लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। Next, lachrymose, dirge, mournful, indecent and lachrymose. Lachrymose, तो लैक्रिमस का सिनोनिम बताना है आपको 60 नंबर में। लैक्रिमस मीन्स अश्रुपूर्ण या दुखी, mournful is the right option. प्यारे साथियों, इसी तरीके से डेली प्रैक्टिस करते रहें ठीक 5 बजे।
हम आपको जैसे ही ये सेट कंप्लीट होगा तो EWAS एप्लीकेशन और EWAS चैनल, Telegram Channel दोनों जगह इसका पीडीएफ भी प्रोवाइड कर देंगे। डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ का, सॉरी, टेलीग्राम का लिंक दिया है और EWAS ऐप का भी लिंक दिया है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। जो साथी हमारा regular batch, paid batch join करना चाहते हैं वो nine four five three nine four five two five one पर कॉल कर सकते हैं, लेकिन इससे पहले एप्लीकेशन ज़रूर डाउनलोड कर लेंगे। Take care, thank you.